Good morning students, आज जो हमारे lesson number 1, introduction to the computer से हमारे जो जैपिर से उनका revision स्टार्ट कर रहे है introduction to the computer का बन्तलब क्या है जो इंत्रोड़क्शन introduction भी हम क्या पढ़ेंगे हैं को computer से परिच्चे पढ़ेंगी यहन के आपको computer क्या होता है, computer के लिए इंतर कौणगों से parts होता है इस डाइग्रम को ध्यान से देखो सबसे पहले क्या करते हैं हमारे कंप्यूटर को इंपूट देते किसकी हल्प से इंपूट देए पिटा उसके उपर क्या होती है सबस्के वर्क किया जाता है उसकी बाद प्रोसेसिन होने के बाद जो हमारा रिजल्ट होता है काप्य चार डिवारान के रच बारे पढ़ेगे आज बेटा हम input device से start करेंगे यह एंटे data instruction into the computer by means of input device आप बेटा अपने computer के अंदर कोई भी data कोई भी instruction डालते हो input device की help से जो most commonly used input device से वो कुन कुन से हैं आपके keyboard and mouse keyboard का use हम किसले करते हैं बेटा is used to input your work into the computer keyboard का help से बेटा हमें जो भी आपने computer के अंदर data या फिर कोई भी number या letter टाइप करने हैं तो वो हम किसके help से input देते हैं keyboard के help से input देते हैं mouse का use किसले करते हैं बेटा to draw picture and select object mouse के help से बेटा हम क्या करते हैं किसी भी picture draw कर सकते हैं कोई भी object को select कर सकते हैं हमारे computer के अंदर बेटा सिर्फ ये दो input device नहीं होते हैं इनके अलावा भी कुछ होँ input device हैं जैसे कि joystick है, scanner है, microphone है, touchpad है, light pen हम इनके बारे में one by one discuss करें joystick joystick के है बेटा एक तरीके का input device है जिसका use हम किसले करते हैं to play games computer के अंदर games खेलने के लिए हम इसका use करते हैं second बेटा light pen light pen का आप use किसले करते हो it is used to select object on screen light pen के help से बेटा हम जो हमारे touch screen जो हमारे computer होते हैं उनके अंदर बेटा कोई भी object को select करने के लिए इस light pen का use कर सकते हैं इसके help से बेटा हम screen के ओप बेटा microphone microphone का use किसले किया जाता है कोई भी voice कोई भी music या फिर किसी भी तरीकर कोई भी sound अबारे computer के अंदर record करने के लिए हम किसका use करते है microphone का use करते हैं उसके बाद बेटा scanner scanner का use हम किसले करते है कोई भी picture को क्या करेंगे बेटा उसको अगर हमें input किसके अंदर चाहिए computer के अंदर चाहिए तो वो किसकी help से होगा आपके scanner की help से होगा लास्ट आपका touchpad touchpad का use किसले करते है it is used to move the mouse pointer with your finger इसके help से हम हमारे mouse pointer को screen के उपर move करते है हमारी finger की help से touchpad के होती है एक flat surface होती है जो कहाँ पर होती है हमारे जो laptop होगे रहे हैं उनके अंदर होती है ठीक है इसके उपर जिस भी direction में हमारी finger move करते है उसी direction में हमारा mouse pointer भी move करता है तो यह बेटा सारे आपके input devices के बारे में था कल हम processing device के बारे में पढ़ेंगे ओके थैंक्यू